सबसे पहले सभी साथियों को जय गुरुदेव, तान गुरुदेव दोस्तों। तो जल्दी से जल्दी जुड़ जाओ। आज फिर हम सतगुरु रविदास महाराज जी के पावन पवित्र शब्द सतजुग सतु तेता जुग द्वापर पूजा चार शब्द की व्याख्या करने जा रहे हैं। तो सभी साथी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या संख्या में जुड़ जाए ताकि हम सतगुरु रविदास महाराज जी के पावन पवित्र शब्द की व्याख्या कर सके, आपको ये शब्द समझा सके। मेरे कुछ साथी हमारे साथ जुड़ गए हैं, तो चलिए हम शुरू करते हैं। सतगुरु रविदास जी महाराज मानवता को पावन उपदेश देते हैं कि प्रभु के नाम सिमरन के बिना जीव का जन्म मरण के चक्र से छुटकारा नहीं हो सकता। परम पारस गुरु का मिलाप होने से जहां जीव वहम भ्रम और कर्म कांडों से मुक्त हो जाते हैं, वही इसके मन में सरगुण और निर्गुण का एक ही विचार रह जाता है। दोस्तों, आज हम सतगुरु रविदास जी महाराज के पावन पवित्र शब्द की व्याख्या करेंगे, जो कि बहुत ही प्यारा शब्द है। आपको सुन के अपना जीवन सफल बनाए दोस्तों, और हमारी इस मुहिम में जुड़े दोस्तों। जय गुरुदेव, तान गुरुदेव। दोस्तों, हमारी मुहिम ये है कि हम सतगुरु रविदास महाराज जी की वाणी को घर घर तक पहुंचाना चाहते हैं दोस्तों। तो इस मुहिम में जुड़िए और सतगुरु रविदास महाराज की जितनी भी वीडियो हम लाइव करते हैं, शेयर करते हैं, उनको शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सतगुरु रविदास महाराज जी क्या लिखते हैं? सतजुग सतु तेता जुग द्वापर पूजा चार, तीनों जुग तीने दिड़े, कल केवल नाम आधार। कि सतयुग में सच बोलने की प्रधानता थी। सतगुरु रविदास महाराज जी समझा रहे हैं कि सतयुग में सच बोलने की प्रधानता थी, त्रेता युग में यज्ञ करने की और द्वापर युग में पूजा एवं श्रेष्ठ कर्म करने की प्रधानता थी। तीनों युग में यह तीनों कर्म दृढ़ थे, नियत थे, पर कलयुग में केवल प्रभु का नाम ही सहारा है। दोस्तों, अगर हम इसको दूसरे शब्द में समझने की कोशिश करते हैं, जो सतगुरु रविदास महाराज जी ने लिखा है कि सतयुग में सच बोलने की प्रधानता थी, त्रेता युग में यज्ञ करने की, द्वापर युग में पूजा करने की, तीनों युग में तीनों कर्म वेदों शास्त्रों में नियत किए गए थे। मतलब जो ये कर्म है ये वेदों शास्त्रों में लिखे गए थे। कलयुग में देवी देवताओं का आधार माना जाता है। सतगुरु रविदास महाराज जी इन चारों युग प्रधानताओं को ना मानते हुए मानवता को पावन उपदेश देते हैं। दोस्तों, सतगुरु रविदास महाराज ने त्रेता युग, द्वापर युग, ठीक है, और तीसरा कौन था? त्रेता युग, द्वापर युग, इनको नकार दिया है सतगुरु रविदास महाराज ने। सतगुरु रविदास महाराज ने मानवता को ना मानते हुए मानवता को उपदेश दिया है, मानवता का, कि उपयुक्त चारों युगों के कर्म करने से जीव भाव सागर से पार नहीं हो सकता। यह बात समझकर कर भी कोई कह नहीं सकता कि इन कर्मों के करने से मुक्ति मिलती है। मुक्ति तो केवल प्रभु प्रेम से मिलती है दोस्तों, है ना। सतगुरु रविदास महाराज ने इस पूरे पखंडवाद को, कर्मकांड को अपनी वाणी के द्वारा हम लोगों तक ये बात पहुंचाई है कि मैं नहीं मानता इन कर्म कांडों को, इनको पूजा पाठ को मैं नहीं मानता, है ना। दोस्तों, सतगुरु रविदास महाराज की एक एक शब्द करोड़ करोड़ का है, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना, कमेंट करना, ताकि हमको भी एक मोटिवेशन मिलती है कि हमारा समाज हमारे साथ खड़ा है। चलो हम आगे आगे बढ़ते हैं इस शब्द में और बताते हैं आपको सतगुरु रविदास सतगुरु रविदास महाराज जी आगे क्या लिखते हैं कि Paar Kaise Pyabo Re moso को न कहे समझाए, जा जे अवगागुन विलाए रहाओ। कि हे प्रभु जी, कि, कि सतगुरु रविदास महाराज समझा रहे हैं कि एक प्रभु के नाम के बिना इस भाव सागर और जन्म मरण के चक्कर से किस तरह मुक्त होना है, इस बात की सच्चाई मुझे कोई भी कहकर समझा नहीं रहा है। दोस्तों, ये सच्चाई है। सभी लोग पाखंड के पीछे पड़े हुए हैं, सब लोग कर्म कांडों के पीछे पड़े हुए हैं जिनका कोई मतलब ही नहीं है। सतगुरु रविदास महाराज ने ये बात आज से साढ़े छः सौ सात सौ साल पहले लिख के चले गए हैं, लेकिन हमारी कौम आज भी नहीं जागी है। आगे आगे पढ़ते हैं दोस्तों, सतगुरु रविदास महाराज जी क्या लिखते हैं। बहुविधि धर्म निरुपय करता दिसे सब लोई, कवन कर्म ते छूटिए जे साधे सब सिद्धि होई, है ना। सतगुरु रविदास महाराज जी आगे क्या समझा रहे हैं। वेदों और पुराणों में अनेकों प्रकार के धर्म कर्म नियत किए गए हैं, है ना। अगर हम कोई भी वेद पुराण कोई भी उठा के देखते हैं, उसमें बहुत सारे धर्म कर्म नियत किए गए हैं, नियत किए गए हैं, किए गए हैं। सारे संसार के लोग इन कर्मों को करते भी नजर आ रहे हैं। हम देख रहे हैं लोग मतलब उन कर्मों कांडों में, उन पखंडवाद में लोग पड़े भी हुए हैं, है ना। पर गुरु जी कहते हैं कि यह नहीं बताया गया कि इन अनेकों कर्मों में से कौन सा कर्म किया जाए जिसके करने से सभी सिद्धियां भाव मुक्ति मुक्ति प्राप्त हो। दोस्तों, मैं आज एक बात आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आपने सतगुरु रविदास महाराज जी की बाणी पढ़ ली ना, मुझे नहीं लगता आपको किसी किसी बाबा, किसी पंडित या किसी के पास भी जाने की जरूरत है, क्योंकि दोस्तों सतगुरु रविदास महाराज की बाणी में इतना ज्ञान है ना, मतलब आप विलुप्त, आप तृप्त हो जाओगे दोस्तों सतगुरु रविदास महाराज की बाणी पढ़कर। और अगर उस पर आपने अलम कर, अमल कर लिया तो मुझे नहीं लगता आपको किसी पखंडी के पास जाने की जरूरत है, है ना।
अब देखो, कर्म अकर्म विचारिए, शंका सुनि वेद पुराण, संसा सद हृदय बसे, कौन हरे अभिमान। अब सतगुरु रविदास महाराज आगे क्या समझा रहे हैं कि वेदों और पुराणों को पढ़कर मन में शंका पैदा होती है। ये सच्चाई है दोस्तों, वेदों और पुराणों को पढ़ के ना अगर आप पढ़ोगे उनको तो आपके मन में एक शंका पैदा हो जाएगी कि कौन सा कर्म किए किया जाए, कि कौन सा कर्म किया जाए और कौन सा कर्म ना किया जाए। इन कर्मों के करने से जीव के मन में भ्रम पैदा होता है। जब तक जीव के मन में भ्रम है तो अहंकार का नाश कौन करेगा? भ्रम ही तो अहंकार को जन्म देता है, है ना। अब दोस्तों जितने भी आप पढ़ोगे, कोई बाबा कहता है कि ऐसे कर लो, आप दूसरों के पास जाओगे तो वो बोलेगा ऐसे कर लो, किसी तीसरे के पास जाओगे वो बोलेगा ऐसे कर लो। किसी के पास भी सटीक आंसर नहीं है, तो आपको भटकने की जरूरत नहीं है दोस्तों। पाकिस्तान एक दोस्त है मोहन परमार, वो हमको पाकिस्तान से जय गुरु रविदास महाराज जी बोल रहे। दोस्तों मेरे को बड़ी खुशी हो रही है यार कि पाकिस्तान में भी हमारी कौम के लोग रहते हैं। मोहन परमार जी, अगर आप मेरी बात सुन रहे हो, आपने लिखा है I am from Pakistan, तो क्या पाकिस्तान में भी गुरु रविदास महाराज की चर्चा या फिर वहाँ पर भी गुरु रविदास महाराज के जो मंदिर वगैरह है वहाँ पे भी, और क्या वहाँ पर भी पर भी गुरु रविदास महाराज की वाणी का प्रचार प्रसार हो रहा है? आप हमें कमेंट में ये बात बोल बोल सकते ताकि जितनी भी हमारी ऑडियंस सुन रही है उसके पास एक अच्छा मैसेज आए कि दोस्तों पाकिस्तान में भी सतगुरु रविदास महाराज जी को चाहने वाले या फिर उनको मानने वाले हैं। बहुत अच्छा लगा दोस्त मोहन परमार, आपने मैसेज किया। ऐसी दोस्तों अगर आप किसी अलग अलग स्टेट से हो तो हमें मैसेज किया करो ऐसे कि मैं वहाँ से, मतलब मेरा स्टेट ये है या फिर मेरी सिटी ये है। अच्छा लगता है दोस्तों सुन के कि हमारी कौम के लोग मतलब देश के भिन्न भिन्न इलाकों से हमें मैसेज करते हैं, लाइक्स करते हैं, कमेंट करते हैं। तो मैं आगे कंटिन्यू करूंगा दोस्तों। सतगुरु रविदास महाराज जी आगे क्या लिखते हैं कि बहर उदक पखरिए घट भीतर बिबिक विकार, सुध कवन पर होएबा संच कुंचर विधि व्यवहार। सतगुरु रविदास महाराज जी, यदि तीर्थों को ही पापों से मुक्ति का साधन मान लिया जाए कि बंदे ने चारों तीर्थ कर लिए, अब तो उसको मुक्ति का साधन मान लिया तीर्थों को। स्नान करने से जीव के शरीर की मैल उतर जाती है, है ना। तीर्थों पर स्नान करने से शरीर के जी जो जीव है ना उसके शरीर की मैल तो उतर जाती है, पर जीव के मन में तो अनेकों प्रकार के विकार बने रहते हैं, वो प्रभु का नाम सिमरन किए बिना नहीं धोए जा सकते। दोस्तों अब देखो सतगुरु रविदास महाराज कितनी बड़ी बड़ी बात बोल रहे हैं कि भाई तीर्थ स्थानों पे जाते हैं ना लोग, तीर्थ स्थानों पर जाकर भी इंसान का तीर्थ स्थान पे जाके स्नान कर लिया, वहाँ पे दोस्तों इंसान ने अपने शरीर का मैल तो उतार लिया, लेकिन अपने मन का मैल कहाँ से उतारोगे? कितनी मतलब सलूट है यार, मतलब तभी तो मैं जब भी जब भी सतगुरु रविदास महाराज को देखता हूँ तो उनके यार चरणों को ऐसे, उनके चरणों पे ऐसे लगे रहने का मन करता है, क्योंकि उन्होंने हमारे हमारे जीवन का उद्धार किया है, है ना। और बहुत ही ज़्यादा पावन पवित्र शब्द हैं। अब हम आगे पढ़ेंगे दोस्तों, जुड़े रहना और आप बताना हमें आप कहाँ से बोल रहे हो। आप सतगुरु सतगुरु रविदास महाराज बताते हैं कि वो प्रभु का नाम सिमरन किए, किए बिना नहीं धोए जा सकते, फिर भी कौन सा कर्म करने से शुद्ध होगा? जीव का व्यवहार तो हाथी की भांति है, हाथी को चाहे कितना भी नहला दो लो, वह स्वयं पर कीचड़ डालकर अपना शरीर पुनः मैला कर लेता है। ये सच्चाई है दोस्तों कि जो हाथी होता है ना, उसको आप कितना भी नहला नहला लो, धला लो, वो क्या करता है, अपने सूंड में कीचड़ भरेगा और अपने शरीर के ऊपर डाल देगा। ये उसकी, उसका स्वभाव है ये, है ना। अब आगे आगे पढ़ता हूँ मैं, सतगुरु रविदास महाराज आगे अगली पंक्ति में क्या लिखते हैं कि रवि प्रकाश प्रकाश रजनी जथ गत जानत सब संसार, पारस मानो तांबो छुए कनक होत नहीं बार, है ना। कि ये एक महान सच्चाई है कि सूर्य के प्रकाश से रात का अंधेरा दूर होता है। ये एक, एक सच्चाई है, मतलब एक ऐसी सच्चाई है जिसको सब मानते हैं, है ना। कि जैसे रात हुई, जब सूर्य होगा तो रात का अंधेरा दूर हो जाएगा और दिन स्टार्ट हो जाएगा ना। और इस बात को संसार के सभी लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। ऐसे ही जब तक जीव में गुरु के ज्ञान का प्रकाश नहीं होता, तब तक अज्ञानता रूपी अंधकार का नाश नहीं होता। दोस्तों, इस संबंध में सतगुरु अंगद देव जी वर्णन करते हैं, जे सो चंद उगया सूरज चढ़िया हजार, इत चढ़ाया हो गुर बिन घोर अंधियार। कि यदि संसार में सौ चंद्रमा और एक हजार सूर्यों की रोशनी हो जाए तो इतनी रोशनी होते हुए भी गुरु के ज्ञान के बिना घोर अंधकार ही है। जब पारस तांबे के साथ स्पर्श होता है तो उसे सोना बनने में देर नहीं लगती। यहाँ पर सतगुरु नामदेव जी फरमाते हैं कि तुम जे परसु हम चे लोहा संकंचन भैले, कि भाव प्रभु जी आप संसार में पारस की भांति हो, हम तो संसारिक जीव लोहे की तरह निकम्मे हैं, पर आप जी से मिलने कारण हम स्वर्ण बन गए हैं। सतगुरु रविदास महाराज जी आगे क्या लिखते हैं, जरा ध्यान से सुनना दोस्तों, और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट जरूर करना। आप कहाँ से हो हमें कमेंट करके बता सकते हो आप। आगे क्या लिखते हैं सतगुरु रविदास महाराज जी, जरा जरा ध्यान से सुनना दोस्तों।
परम परम परस गुरु भेटिए, पूरब लिखत लिलाट, उन मन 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 ही मिल छुटकत बजर कपाट। कि जीव को परम पारस गुरु उस समय मिलते हैं जब उसके मस्तिष्क पर पूर्व कर्मों के लेख होते हैं। सतगुरु नामदेव जी वर्णन करते हैं, जाके मस्तक लिखियो कर्मा, सो भज पर है गुरु की सरना। जिस जीव के मस्तिष्क पर श्रेष्ठ कर्मों के लेख होते हैं, वह भागकर संत महापुरुषों की शरण में आ जाते हैं। इस तथ्य की प्रौढ़ता सतगुरु कबीर साहिब जी लिखते हैं कि कबीरा साधु संग पर परापति लिखिया होई लिलाट, कि परम पारुस पारस गुरु के मिलने से जीव की अज्ञानता के कठोर द्वार खुल जाते हैं और जीव तुरीय अवस्था में पहुँच जाता है। आगे आगे मैं पढ़ूँगा दोस्तों आगे सतगुरु रविदास महाराज जी क्या लिखते हैं कि भक्ति जुक्ति मत सत मत सती करी, ब्रह्म बंधन कट विकार, सोई बसी रस मन मिले, गुण निर्गुण एक विचार। कि जिन जीवों ने अपने हृदय में भक्ति की युक्ति को सत्य कर जान लिया है, उनके सभी भ्रम और विकारों के बंधन काटे जाते हैं और उनके मन को इस तरह आनंद मिलता है कि प्रभु के निर्गुण निर्गुण, सद्गुण दोनों गुणों का एक ही विचार रह जाता है। सतगुरु नामदेव जी वर्णन करते हैं, गुंगे माह अमृत रस चखियो, पूछे कहून न जाई। देखो देखो दोस्तों, सतगुरु नामदेव जी ने कितनी खूबसूरत लाइन लिखी है कि गुंगे माही अमृत रस चखियो, पूछे कहन न जाई। भाव जिस प्रकार एक गूँगा व्यक्ति गुड़ खाने के बाद उसकी मिठास का बयान नहीं कर सकता, उसी प्रकार ही जो जीव प्रभु के परम आनंद में लीन है, वह प्रभु के बारे में बयान नहीं कर सकता। इस संबंध में सतगुरु कबीर महाराज जी वर्णन करते हैं, कह कबीरा गुंगे गुड़ खाया, पूछते किया क्या कहिए, है ना। आगे सतगुरु रविदास महाराज जी क्या फरमाते हैं कि अनिक जतन निग्रह किया टरी, न टरे भ्रम फास, प्रेम भक्ति नहीं उपजे, ताते रविदास उदास। सतगुरु रविदास महाराज जी वर्णन करते हैं कि जीव परमात्मा के नाम के बिना अपनी इंद्रियों को विषय विकारों से रोकने के लिए अनेकों प्रयत्न कर ले, पर फिर भी भ्रम दूर नहीं होता और जीव के मन में प्रेम भक्ति पैदा नहीं होती, जिस कारण जीव कर्म कांड करता हुआ भी उदास रहता है। दोस्तों, ये सतगुरु रविदास महाराज जी का बहुत ही पावन पवित्र शब्द है, जो हमें कर्म कांडों से दूर रहकर प्रभु को सच्चे मन से मानवता का उपदेश देता है। दोस्तों, सतगुरु रविदास महाराज ने इस मानवता को एक जगह पर इकट्ठा करने की बहुत कोशिश की है। बहुत ज़्यादा उन्होंने अपनी वाणियों में लिखा है कि भाई हिंदू से कर दोस्ती, मुस्लिम मुस्लिम से कर प्रेम, कि दोनों एक नूर से उपजे ना, क्या क्या हिंदू क्या मुस्लिम, है ना। दोस्तों ये सतगुरु रविदास महाराज जी का पावन पवित्र शब्द था। I hope कि आपको ये अच्छा लगा होगा। एक राजकिशोर चौधरी भाई जी जी जय गुरुदेव जी, जय गुरुदेव राकेश चौधरी जी। श्याम कुमार ने भी हमको जय गुरुदेव बोला है। जय गुरुदेव जी। मोहन ने, मोहित कुमार ने, परविंदर ने, राकेश जस्सी राज ने, आयुष हीरा रविदासिया ने। दोस्तों आप लोग हमारी वीडियो को इतना प्यार दे रहे हो, उसके लिए जय गुरुदेव, तान गुरुदेव दोस्त। दोस्तों दूसरा एक बात करनी है कि आपने देखा है कि गुड़गांवा के अंदर, नूह के अंदर, मेवात के अंदर कितने दंगे फसाद हो रहे हैं। दोस्तों मानवता का उपदेश दो। सतगुरु रविदास महाराज ने मानवता का उपदेश दिया है। सतगुरु रविदास महाराज ने ये नहीं बोला कि ये धर्म बड़ा है, ये धर्म छोटा है। उन्होंने पूरी मानवता को उपदेश दिया है कि एक साथ मिलके रहो, है ना। कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, सभी समान है। सतगुरु रविदास महाराज ने तो बेगमपुरा शहर बसाने की मांग की थी, जहाँ पर सभी लोग एक प्रकार से रहें, एक सम्मान से रहें, को, कोई किसी को कोई खौफ ना रहे, कोई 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 उदास ना रहे, सभी लोग मिलकर एक अच्छा जीवन व्यतीत करें। और दोस्तों सतगुरु रविदास महाराज की वाणी से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सतगुरु रविदास महाराज की वाणी का दोस्तों हमें घर घर तक पहुंचाना है, ताकि इस देश में अमन शांति बनी रहे। क्योंकि जिस प्रकार से दोस्तों हिंदू मुस्लिम के दंगे हो रहे हैं ना, ये आग एक ना एक दिन हमारे घर तक भी पहुंचेंगी, है ना। क्योंकि क्योंकि जब देश जलता है तो दोस्तों सबको ही बुरा लगता है। बहुत सारी ऐसी ऐसी घटनाएं हो रही हैं आजकल, जिसे देखकर मन व्यथित हो जाता है दोस्तों। अभी मैं एक न्यूज़ देख रहा था कि एक राजस्थान वाली ट्रेन के अंदर एक कांस्टेबल ने चार लोगों को, है ना, गोली से मार दिया। उसमें तीन मुस्लिम थे और एक उसका खुद का बॉस था। तो दोस्तों ऐसी ऐसी अमानवीय घटनाएं हो रही हैं आजकल, उनको देखकर मन बहुत ही ज़्यादा व्यथित हो जाता है, है ना। तो दोस्तों गुरबाणी से जुड़ो, क्योंकि जब इंसान गुरबाणी से जुड़ता है तो उसका मन थोड़ा अलग लेवल पे चला जाता है। वो मानवता के प्रति प्यार दिखाता है, उसको सब मानव एक समान दिखाई देते हैं जब इंसान गुरबाणी से जुड़ता है। तो गुरबाणी से जुड़े रहें दोस्तों हमेशा। और जो जितनी भी नेगेटिव ये ये न्यूज़ चैनल चलते हैं ना, इनका दोस्तों बायोकाट करें, है ना। इनको ना ही देखो, अपने बच्चों को भी आगे ये सब देखने से मना करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा अमानवीय घटनाएं हो रही हैं आजकल हमारे देश के अंदर।
जैसे मणिपुर में हुआ था दोस्तों, आपने सबने देखी होगी मणिपुर के बारे में भी, वहाँ पे भी वो कितनी बड़ी अमानवीय घटना है दोस्तों, है ना। तो मैं इसलिए दोस्तों हमारा ये है, आप लोगों से ही समझा सकते हैं हम लोग आपको कि ऐसी न्यूज़ को बायकाट कर, करें, है ना। ऐसे न्यूज़ चैनल को मत देखें जो हिंदू मुस्लिम करते हैं हमारे देश के अंदर, है ना, क्योंकि ये हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश है, इसमें हर धर्म का इंसान एक फ्रीडम के साथ रह सकता है। यह किसी के बाप का देश नहीं है, यहाँ पर सभी लोग एकता और भाईचारे के साथ रह सकते हैं। तो आज की वीडियो को दोस्तों यहीं पर हम विराम देंगे। आप ऐसे ही हमारी वीडियो पे लाइक और लाइक और शेयर किया करो दोस्तों, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से जुड़ सकें, हम अपनी बात को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकें, है ना। आप लाइक करते हो, आप कमेंट करते हो तो हमें भी बहुत अच्छा लगता है कि जो हमारे समाज के लोग हैं वो जुड़ रहे हैं सतगुरु रविदास महाराज की वाणी से। तो आप ऐसे ही लाइक किया करो दोस्तों, लाइक किया करो, शेयर किया करो, है ना, कमेंट किया करो, ताकि हमारे पेज की रीच ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। तो दोस्तों मैं आज यहीं पर विराम करूँगा। आज मैं थोड़ा लेट भी हो गया था, थोड़ा हमने लेट लाइव किया है, वरना हम आठ बजे के आसपास लाइव करते हैं। तो मांगा राम हमें बोलता है जय गुरुदेव तान गुरुदेव जी। मांगा राम जी आपको भी जय गुरुदेव तान गुरुदेव। सतगुरु रविदास महाराज की कृपा आपके घर परिवार पर हमेशा बनी रहे। ऐसे ही सतगुरु रविदास महाराज की वाणी को दोस्तों आपकी भी जिम्मेवारी है ये कि सतगुरु रविदास महाराज की वाणी को घर घर तक पहुंचाएं हम, क्योंकि दोस्तों सतगुरु रविदास महाराज की वाणी किसी एक के लिए नहीं है, ये सभी पूरे मानवता के लिए है, है ना। और मानवता का उद्धार सतगुरु रविदास महाराज की वाणी से जुड़ के ही हो सकता है। तो आज के इस लाइव से हम यहीं पर विराम करेंगे दोस्तों। जय गुरुदेव तान गुरुदेव दोस्तों। सतगुरु रविदास महाराज की कृपा आप सभी पर बने रहे। आप जय गुरुदेव जी।